Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम computers in accounting चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और आज उसमें हम कुछ टॉपिक करेंगे जो कि हमारे एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। और ये चैप्टर को हम थोड़ा नेग्लेक्ट करके चलते हैं और अक्सर ध्यान भी नहीं देते कि क्या थ्योरी है, लेकिन काफ़ी इजी थ्योरी है गाइस। अगर आप मेरे साथ इसे कंप्लीट करोगे बहुत आसान लगेंगे आपको ये टॉपिक। देखो सबसे पहला जो टॉपिक है Accounting Software. Accounting Software यानी कि वो सॉफ्टवेयर जो हमारे Accounts में हेल्प करते हैं काम करने में, that is called Accounting Software. वो कितने टाइप के होते हैं गाइस? तीन टाइप के आपके सॉफ्टवेयर होते हैं। सबसे पहला होता है रेडीमेड सॉफ्टवेयर। रेडीमेड सॉफ्टवेयर क्या है? जैसा नाम है रेडीमेड, अवेलेबल है, जब मर्जी जाओ मार्केट से खरीद लाओ। रेडीमेड सॉफ्टवेयर वो होते हैं गाइस जो किसी भी स्पेसिफिक यूजर के लिए नहीं बनाए जाते बट जनरल यूजर के लिए बनाए जाते हैं। जैसे कि आपका एम एस ऑफिस है जिसमें आपका वर्ड आता है, एक्सेल आता है, पावर पॉइंट आता है। आप वो सॉफ्टवेयर की सीडी लाते हो, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो और आप यूज कर सकते हो, right. That is the general software, किसी स्पेसिफिक यूजर के लिए नहीं बनाए जाते, राइट। उन्हें हम रेडीमेड सॉफ्टवेयर कहते हैं, यानी कि अवेलेबल है मार्केट में, आप जब जाके खरीद सकते हो। ये सॉफ्टवेयर अक्सर आपको सस्ते पड़ते हैं क्योंकि एक लार्ज क्वांटिटी में बनते हैं, सबके लिए बनते हैं, कोई स्पेसिफिक, अ, वो नहीं रहती इसमें। लेकिन सेकंड जो है गाइस customised software कौन से होते हैं? जब हम अपने रेडीमेड सॉफ्टवेयर को कस्टमाइज कराते हैं, उसमें चेंजेस लेके आते हैं, तो उसे customised software कहते हैं। यानी कि कोई आपने सॉफ्टवेयर मार्केट से लिया और उसमें कुछ चेंजेस कराए हैं सॉफ्टवेयर वाले से, यानी कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर से चेंजेस कराए हैं, तो उसे customised software कहते हैं। यानी कि आपने अपने अकॉर्डिंग उसमें चेंजेस कराए, किसमें? रेडीमेड सॉफ्टवेयर में, सो उसे customised software कहते हैं। tailor made software कौन सा होता है? जो आप अपने हिसाब से, अपने आ, क्या कहते हैं उस चीज़ को कि यानी कि अपने लिए खुद से बनवाते हो, उसे टेलर मेड कहते हैं। यानी कि अपने स्पेसिफिकेशन के हिसाब से आप बनवा रहे हो, that is the tailor made software. ठीक है, वो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, आपको जिन जिन चीज़ों की नीड है उस बेसिस पर आप अपना खुद का सॉफ्टवेयर डेवलप कराते हो, that is the tailor made software. तो अगर मैं इसका एक फनी सा एग्जाम्पल दूँ गाइस, देखो मार्केट से हम लोग कपड़े खरीदते हैं, सूट वगैरह कुछ भी, एनीथिंग, टी शर्ट्स वगैरह, ठीक है, वो एक रेडीमेड, अ, कपड़ा होता है, ठीक है। हम अगर उसमें कुछ चेंजेस कराते हैं, दैट इज द कस्टमाइज। अगर हम सूट टाइट कराते हैं या टी शर्ट टाइट या शर्ट टाइट कराते हैं, that is the customise. Tailor made क्या होता है कि आप अपना खुद का कपड़ा लेके जाते हो और अपने अकॉर्डिंग बनवाते हो, that is the tailor made. तो यहाँ पे हम सॉफ्टवेयर खुद से अपने अकॉर्डिंग बनवाते हैं, यहाँ पे हम रेडीमेड वाले में चेंजेस कराते हैं, दैट इज कॉल्ड कस्टमाइज्ड।
और रेडीमेड तो आपको पता ही है जो जनरल पर्पस के लिए बन रखा है, आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो ये तीन टाइप के हमारे Accounting Software होते हैं। अब गाइस जब भी हम लोगों को सॉफ्टवेयर चूज करना होता है तो किन फैक्टर्स पर हमें ध्यान देना चाहिए? जनरली आप लोगों को कौन सा सॉफ्टवेयर पता है कि हम लोग Accounts में यूज़ करते हैं? जो सबसे ज़्यादा टेली यूज़ किया जाता है, उसके बाद बिजी है, है ना, ईआरपी है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर है, बट जनरली हम लोग टेली बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशंस में, है ना। तो वो क्या है, रेडीमेड है, आपको टेली का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, अपने अकॉर्डिंग उसको यूज़ कर सकते हो। अब गाइस जब भी हम लोग कोई सॉफ्टवेयर अडॉप्ट करते हैं अपने बिजनेस में तो किन बेसिस पर ध्यान रखकर हमें उस सॉफ्टवेयर को चूज करना चाहिए। फर्स्ट है गाइस फ्लेक्सिबिलिटी, यानी कि जो भी हम सॉफ्टवेयर चूज करते हैं वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए। फ्लेक्सिबल किन मायनों में गाइस, अगर हमें उसकी मेमोरी बढ़ानी है, हमें उसमें कोई भी फीचर ऐड कराना है या चेंजेस कराने हैं तो हम उसमें करा सके। सेकेंड चीज, जो भी सॉफ्टवेयर हम लेते हैं उसकी cost of installation and maintenance कितनी है। अगर इंस्टॉलेशन कॉस्ट सपोज करो कि थोड़ी महँगी भी पड़ जाए, लेकिन अगर मेंटेनेंस कॉस्ट महँगी पड़ेगी तो हमें तो वो सॉफ्टवेयर हर बार मेंटेन कराना है, हर बार कंपनी से हमें उसका कहते हैं ना मतलब लाइक उसके जो चार्जेस है वो पे करने हैं, तो हमें उसकी कॉस्ट को भी देखना पड़ता है क्योंकि हम सॉफ्टवेयर ऑपरेट कर रहे हैं, मतलब काम कर रहे हो सॉफ्टवेयर पर, बट अगर कुछ गड़बड़ होती है तो वो तो कंपनी ही देखेगी, तो उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट हमें कंपनी को देनी पड़ती है। कुछ भी गड़बड़ हो रही है सॉफ्टवेयर में, हमसे काम नहीं हो रहा, तो हम उन्हें कॉल करते हैं कि भैया ये तो सॉफ्टवेयर पे ये काम नहीं हो रहा, ये दिक्कत आ रही है, तो उसके वो हमसे एनुअल चार्जेस लेते हैं। तो हमें उस पर भी ध्यान देना चाहिए कि कितनी कॉस्ट आ रही है, कितना महँगा पड़ रहा है हमें। थर्ड, साइज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जो भी सॉफ्टवेयर हम लोग चूज करते हैं वो हमें अपनी ऑर्गेनाइजेशन के साइज के हिसाब से चूज करना चाहिए, यानी कि ऐसा सॉफ्टवेयर अगर बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है तो हैवी डेटा वाला होना चाहिए, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ वहाँ पे ज़्यादा होंगे तो वहाँ पे फैसिलिटी ऑप्शन ज़्यादा होने चाहिए। इसके बाद है guys four, that is ease of adaptation and training need, यानी कि ऐसा सॉफ्टवेयर होना चाहिए कि जो हमारे एम्प्लॉयज़ को समझ आ जाए, ठीक है। अब एम्प्लॉयज़ के ऊपर से दिमाग के ऊपर से जाए जा रहा है और हम उन्हें समझाने में लगे, एक महीने की ट्रेनिंग दे दी, नहीं समझ आ रहा, तो ऐसा सॉफ्टवेयर ना हो। सॉफ्टवेयर ईजी होना चाहिए कि एम्प्लॉयज़ समझने के साथ साथ उसकी प्रैक्टिस भी बहुत आसानी से कर सके। इसके बाद है guys expected level of secrecy, यानी कि सॉफ्टवेयर में सीक्रेसी लेवल होना चाहिए, नहीं हो कि हमारा सॉफ्टवेयर उड़ गया कभी भी या हमारा डेटा उड़ गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, या किसी ने चोरी कर लिया हमारा डेटा, क्योंकि कंपनीज के डेटा तो देखो इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ऐसा सीक्रेसी लेवल भी उसमें होना चाहिए। उसके बाद है exporting and importing data facility, यानी कि हम जो भी सॉफ्टवेयर मेंटेन करते हैं उसमें हम कॉपी पेस्ट का ऑप्शन तो होना ही चाहिए ना। अब हम वही डाटा को अगर हमें एक्सेल में इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करना है या उधर का डाटा वहाँ करना है तो वो फैसिलिटी उसमें होनी चाहिए। कई बार कई सॉफ्टवेयर गाइज ऐसे होते हैं जिसमें हम कॉपी नहीं कर पाते, फिर हमें अगर सेम डाटा एक्सेल पे बनाना होता है तो हमें पूरी मेहनत करनी पड़ती है। जबकि अगर यही चीज़ हमें सॉफ्टवेयर में इनबिल्ट मिल जाए कि हम वहाँ से कॉपी करके एक्सेल में अपने अकॉर्डिंग हम एक फ़ाइल बना सकते हैं तो कितना आसान हो जाए। तो इस तरीके से हमें जब भी हम लोग Accounting Software चूज़ करते हैं तो इन Factors का हमें ध्यान रखना चाहिए। सो गाइज ये एक छोटा सा थ्योरी कंसेप्ट था, आई होप आपको समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट है आप इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करे बिना जरूर मत जाना गाइस, सब्सक्राइब करना फॉर न्यू मोर वीडियोस और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। Thank you.